दोस्तों, आज यहाँ मैं आपको एक कैरेक्टर बनाकर दिखाऊंगा। कैरेक्टर का ड्राइंग कैसे होता है, कैसे उसमें शेप्स लिए जाते हैं और कैसे उसका वेक्टर होता है। तो यहाँ कैरेक्टर मैं जो बनाऊंगा ये है AnimateCC का 19 वर्जन, इसमें मैं आ चुका हूँ। तो यहाँ देखो मैं शेप्स में वेरिएशन ले रहा हूँ। जो भी कैरेक्टर हम बनाएंगे तो मेन होता है कि उसमें शेप में वेरिएशन होना चाहिए, मतलब हर शेप सिमिलर हाइट का या सिमिलर विड्थ का नहीं होना चाहिए। यहाँ अगर आप देखोगे तो इसमें वेरिएशन है, जो हेड का जो एरिया है वो छोटा है बॉडी से, बॉडी का लेग्स से छोटा है, तो ये वेरिएशन होगा और इस वेरिएशन के ऊपर ही हमारा हमारा कैरेक्टर बनाएंगे। और ये एक बेसिक आइडिया है कैरेक्टर कैसे डिजाइन होता है या कैरेक्टर डिजाइन करते समय हमें कौन सी चीज़ों पर ध्यान रखना होता है। और इसके ऊपर मैं कुछ अपने जो माइंड में चल रहा है वैसे वैसे आंखें बना रहा हूँ, नोज़ बना रहा हूँ और लिप्स बना रहा हूँ। तो आप देखो यहाँ पर अभी जैसे नेक बना लिया मैंने, नेक बनाने के बाद में मैं इसकी चेस्ट बना रहा हूँ। चेस्ट में मैं ज़्यादा कोई ऐसा शेप बॉडी स्टमक या ऐसे नहीं दिखाऊंगा, मैं सिर्फ एक सीधा बॉक्स दिखाऊंगा जो कि एक साधारण प्रोडक्शन के लिए हमें कैरेक्टर्स लगते हैं और बहुत सारे क्रिएटर को सोचना पड़ता है कि कैरेक्टर कहाँ से लाए। तो इस तरीके से आप अपना खुद का भी कैरेक्टर बना सकते हैं, या तो बहुत सारे वीडियोस कैरेक्टर डिजाइनिंग के ऊपर आपको मिलेंगे कि यू आप गूगल से आ, कोई भी कैरेक्टर का रेफरेंस ले लो, उसके ऊपर से आप बना सकते हो, ऐसे भी आप कर सकते हो, या इस टेक्निक से आप अपने माइंड में जो भी कैरेक्टर चल रहा है उसको भी आप बना सकते हो। तो जो कैरेक्टर बनाओगे उस कैरेक्टर को आप अपना खुद का कैरेक्टर है तो आपको ना कॉपीराइट का इशू आएगा ना उसको चेंज करना है, आप खुद का कैरेक्टर बना के खुद की एक स्टोरी बना पाओगे। तो इस तरीके से आप अपना एक कैरेक्टर बना सकते हो। तो देखो यहाँ पर लेग्स जो बना रहा हूँ, लेग्स का एरिया जो रहेगा अपने बॉडी के एरिया से थोड़ा सा बड़ा है और शूज़ है। अभी इसको मैंने जो ग्रुप किया है इस ग्रुप को मैं ये आउटलाइन से थोड़ा अलग ले लूंगा, जो रफ बनाया था उससे अलग। तो देखो पहले रफ कैसा था उसके ऊपर से अपना कैरेक्टर कैसे बना है। अभी इसी कैरेक्टर को कैसे ट्रेस करते हैं और ट्रेस करते करते ही मैं रिगिंग का जो टेक्निक होता है उसी टेक्निक से मैं इसको ट्रेस भी करूंगा। मतलब रिगिंग की टेक्निक में क्या होता है कि हाथों के तीन पार्ट होंगे, बॉडी अलग होगी, चेहरे में के पार्ट्स अलग होंगे, तो ये सभी को मैं ट्रेस करते वक्त ही अलग करते जाऊंगा, मतलब वापस उसको अलग निकालना और ये करना उसकी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ ट्रेसिंग के लिए मैंने जो ये लिया है रेक्टेंगल से, रेक्टेंगल टूल से मैं ट्रेसिंग कर रहा हूँ, आप देख रहे होंगे। और मेरी टेक्निक ऐसी है कि मैं रेक्टेंगल टूल लेके ही ट्रेसिंग करता हूँ। और यहाँ मैंने इसका अनियन ऑब्जेक्ट जो होता है वो ऑन करके रखा है।
अनियन ऑब्जेक्ट से ही मैं ट्रेसिंग हमेशा करता हूँ। तो देखो, ये अनियन ऑब्जेक्ट से ट्रेसिंग करते वक्त क्या होता है कि हम बाहर से ही इसका कलर वगैरह जो भी करना है उसको एडजस्ट करना पड़ा तो हम आसानी से उसको एडजस्ट कर सकते हैं। ये हमें बेनिफिट होता है। अगर ग्रुप में करेंगे तो बेनिफिट इसका ये है कि बेनिफिट तो वैसे ग्रुप के ऊपर ग्रुप आप रख सकते हो, लेकिन बाहर से कलर फिल नहीं कर सकते हो। अनियन ऑब्जेक्ट में आप ऐसा होता है कि आप उसके अंदर जाए बगैर ही बाहर से ही कलर उसका सेट चेंज जो भी है वो कर सकते हो। तो यह हमें बेनिफिट मिलता है और काम का थोड़ा सा स्पीड हमारा बढ़ता है। तो हेयर के पार्ट देखो मैं कैसे कर रहा हूँ। पहले मैंने चेहरा बनाया, चेहरे के ऊपर जो इधर के साइड के हेयर है वो पहले बना लिए, उस साइड के हेयर है उसका अलग से टुकड़ा ले लिया और मैं कान अलग से बना रहा हूँ और कान अलग से बनाने के बाद में फिर मैं नेक वगैरह बनाऊंगा। तो ये सारी चीज़ें होती है। ये रिगिंग की एक टेक्निक है, तो इस टेक्निक से हम बनाते हैं। तो ये टेक्निक फॉलो करके आप अपना कैरेक्टर, मतलब ये इसके लिए ज़रूरी होता है। अगर आपने सोचा कि मुझे कल इसके हेड में एनिमेशन देना है, रोटेशन वगैरह करना है थोड़ा फार, तो ये थोड़ा फार रोटेशन के लिए आपको उस समय सभी चेहरे के जो एलिमेंट्स होते हैं, आंखें, नाक, माउथ, आईब्रोज, हेयर, ये अलग अलग होने चाहिए रहते हैं और कान अलग से होना चाहिए रहता है, क्योंकि कान ही ऐसा एक एक्सिस है उसके इर्द गिर्द हमारा फेस रोटेट होता है। तो इसके लिए ट्राई करना है तो आप अपने कान का जैसे है वहाँ दोनों कान में उंगली रखो और एक्सल जैसे होता है वैसे आप फील करो, तो देखो हमारा फेस उसके इर्द गिर्द रोटेट होता है। तो यहाँ देखो अभी मैं ये नेक बनाने के बाद में बॉडी पूरी बॉक्स जैसी बना रहा हूँ। तो यहाँ पर जो भी मैं रेक्टेंगल टूल ही हमेशा लेता हूँ और कंट्रोल प्रेस करके किसी भी लाइन पर अगर हम दबा के उसको खींचेंगे तो वहाँ एक नोड तैयार होता है और हमें वहाँ से लाइन मोड़ने के लिए एक आसानी होती है। तो ये बहुत ही अच्छा ट्रेसिंग का टेक्निक है जिससे आपका काम बहुत फास्ट होता है। ये तो मुझे फास्ट लगता है, आप अपनी खुद की भी टेक्निक निकाल सकते हैं, जो बार बार आप काम करोगे तो अपनी टेक्निक आप खुद निकाल पाओगे। तो ये देखो, ये एक बेसिक कैरेक्टर है कि जो बहुत ही अच्छा बन रहा है। दोस्तों मुझे बहुत खुशी होती है कि जो भी मैं वीडियो बना रहा हूँ एनिमेशन के ऊपर मैं लेकर आ रहा हूँ तो वो आप लोग पसंद कर रहे हो, इन वीडियोस को बहुत आगे लेके जा रहे हो और काफ़ी सारे जो व्यूवर्स है, जो फॉलोअर्स है, उनकी कमेंट भी आती है। तो बहुत से जो भी होते हैं वो मुझे व्हाट्सएप करके भी पूछते हैं तो मैं उनको भी वहाँ सॉल्यूशन दे देता हूँ। तो ये बहुत अच्छा लगा दोस्तों, जो भी आप मेरा काम पसंद कर रहे हो, मुझे आपके इस आप पसंद से ही मुझे मोटिवेशन मिलता है। आप मेरे मेरे वीडियोस देखते हो, इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। इसके लिए आपने देखा होगा तो मेरे चैनल पर एनिमेशन के वीडियोस ज़्यादा आ रहे हैं। दोस्तों आप ऐसे ही अपना प्यार दिखाते रहे तो मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लेके आऊँगा। जो भी मेरे एनिमेशन में का एक्सपीरियंस है, सत्रह अठारह साल अभी मुझे इसमें हो चुके हैं। जो भी एनिमेशन का एक्सपीरियंस है दोस्तों, ये पूरा आपके साथ मैं शेयर करूँगा। लेकिन आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो। आप अगर इसको सब्सक्राइब करोगे तो ही आप मुझसे जुड़े जुड़ पाओगे और मैं आपसे जुड़ पाऊँगा। दोस्तों, जब तक कनेक्शन बनेगा नहीं, ना तो मुझे आपसे कुछ मिलेगा, ना आपको मुझसे कुछ मिलेगा दोस्तों। तो मैं ये बेशक मेरा एक्सपीरियंस आपसे शेयर करूँगा और नए नए अच्छे अच्छे वीडियो, सिंपल टेक्निक्स क्या होती है, सारी रिगिंग टेक्निक्स क्या होती है, वॉक साइकिल कैसे बनती है, ये पूरा एनिमेशन का टेक्निक और नॉलेज आपके साथ शेयर करूँगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और जुड़े रहिए आपके दोस्त rahul unhone के साथ। दोस्तों, हाथ ट्रेस करते वक्त देखो मैं इसमें उंगलियां भी डाल रहा हूँ। पहले जो मैंने ड्राइंग किया था रफ कर लिया था, उसमें मैंने कुछ उंगली वगैरह बनाई नहीं थी। दोस्तों, मैं ड्राइंग बहुत करता हूँ, इसके लिए मुझे प्रैक्टिस है। अगर आपको प्रैक्टिस नहीं है तो कोई बात नहीं, आप एक जगह ऐसे हैंड्स बना के रखो, जब भी आप नया कैरेक्टर बनाओगे तो वह हाथ यहाँ पेस्ट कर दो, चलेगा, कोई बात नहीं है। लेकिन दोस्तों, आप जब कैरेक्टर बनाओगे तो कैरेक्टर के ऊपर फुल फोकस कर देना, बाद में आप फिंगर वगैरह जो भी आईज नोज माउथ है ये बनाओ। लेकिन पहले आपका जो कैरेक्टर बनेगा तो उसके जो शेप्स में वेरिएशन है वो वेरिएशन होने चाहिए। और दोस्तों, आप अगर सच में कैरेक्टर डिजाइनिंग सीखना चाहते हैं तो उसके लिए आप कोई एक अच्छे आर्टिस्ट का, डिज्नी के आर्टिस्ट का या आ, जो भी आपको आर्टिस्ट पसंद हो उनका एक बुक ले लो, तो उससे आप बहुत अच्छा सीख पाओगे। मेरे पास भी एक बुक है, उसका रिव्यू का मैं एक वीडियो लेके आऊँगा ज़रूर कि मुझे भी कैरेक्टर डिजाइनिंग कैसे सीखने को मिला। तो यहाँ देखो पाम बनाया मैंने इसका, पाम को मैंने चार और एक पांच उंगली ऐसी बनाई। थंब का शेप देखिए कैसा होता है। इसको मैं यहाँ सेव कर दे रहा हूँ। इसको मैं सेव आ, मेरे एनिमेट के कोर्स के फोल्डर में यहाँ पर मैं इसको सेव कर रहा हूँ। तो देखो ऐसे इसको सेव कर देना है, क्योंकि बहुत बार हम काम करते हैं, जैसे नए होते हैं तो हम काम करते रहते हैं करते रहते हैं, लेकिन सेव नहीं करते, तो फिर बाद में पता चलता है फाइल करप्ट हो गई है, ना तो हमारे पास उसका टेन परसेंट भी हिस्सा रहता है। दोस्तों, यही हाथ को मैं दूसरी जगह कॉपी कर लूँगा, क्योंकि हमें सेम हाथ रहेंगे और वापस वापस तो वो काम करना नहीं है। तो इसके लिए उसी हाथ को कॉपी कर लेना है। सिर्फ यहाँ चेंज होगा तो पाम चेंज होगा दोस्तों, क्योंकि ये पाम हमें बाहर से दिख रहा है, वो पाम हमें अंदर से दिखेगा, कैमरा पॉइंट ऑफ व्यू से अगर सोचेंगे तो। तो यहाँ देखिए अभी ये पाम मैं बनाऊंगा, तो यहाँ पाम बनाने के लिए भी मैंने रेक्टेंगल टूल लिया है। रेक्टेंगल टूल को मोड़ते तोड़ते हुए मैं क्या करूँगा, इसमें से थंब अलग निकाल लूँगा और बाकी फिंगर्स अलग निकाल लूँगा।
दोस्तों, खाली समय में ड्राइंग करना एक अच्छी हैबिट है और बहुत सारे मोटिवेशनल स्पीकर्स है कि वो हमें कहते हैं कि हमें बड़ा हम नहीं बनाते, हमारी आदतें बनाते हैं। तो दोस्तों, सच में कि एक अगर आदत डाल देंगे ड्राइंग के तो हमारा ड्राइंग हम नहीं सुधारेंगे, हमारी आदतें सुधारेंगी। तो वैसे ही आप ड्राइंग की एक छोटी सी आदत डालेंगे तो आपका ड्राइंग ज़रूर सुधर जाएगा और काम की प्रोडक्टिविटी बहुत गुना बढ़ती है दोस्तों ड्राइंग से एनिमेशन में। बाकी का पता नहीं, लेकिन एनिमेशन में ड्राइंग जितना ज़्यादा हो, अच्छा हो, तो हमारा काम काफ़ी हद तक फास्ट होता है, ताकि हम डिपेंड नहीं रहते हैं ना पाम के ऊपर ना किसी के ऊपर। तो देखिए, ये अंदर का हिस्सा हमने ऐसा बना लिया है। अभी चलो लेग्स का हिस्सा बनाते हैं। तो लेग्स के लिए मैं पार्ट नहीं करूंगा, सीधे सीधे दो बॉक्सेस यहाँ पे खड़े कर दूंगा। दोस्तों, अगर इसको वॉक करना रहा तो वॉक के लिए बहुत सिंपल टेक्निक है। ऐसे ट्रैप टूल से बोन डालो और पटापट ट्रैप वॉक करो, तो उसमें टुकड़ों की ज़रूरत नहीं होती है। जो रिगिंग टेक्निक होती थी जिससे हमें ग्राफिक बनाना है, ये सब है, तो उसमें हमें इसके टुकड़े होना ज़रूरी होता है। पैर के तीन टुकड़े होंगे, शूज़ अलग होंगे, हाथों के तीन टुकड़े होंगे, पाम अलग होंगे, तो ये वहाँ ज़रूरी होता है। लेकिन जो नया टूल आया ऐसे ट्रैप टूल, उसमें ये ज़रूरत होती नहीं। तो इसके ऊपर भी मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं और उसके ऊपर फोर लेग वॉक साइकिल भी मैंने बना के दिखाई है, वो आप ज़रूर जाकर देखें मेरे चैनल पर। और आपको वो वीडियोस भी कैसे आसान लगते हैं या नहीं है तो आप वो भी कमेंट करके बता सकते हैं, क्योंकि ऐसे ट्रैप टूल से जो वॉक साइकिल बनाने का टाइम था वो काफ़ी हद तक घट चुका है। हमारा जो टाइम जो लगता था, समझो तीन चार घंटे लगते थे, तो वो टाइम हमारा उससे आधा ही लगने लगा है। बहुत सारे आर्टिस्ट का जो मुझे कमेंट आता है या मुझे बोलते हैं तो काफ़ी सारा उनका समय बच रहा है और बहुत सारे बिगिनर्स है उनको भी सीखने के लिए बहुत मज़ा आने लगा है, क्योंकि उनके टाइम की बचत हो रही है और वो अच्छा सीख पा रहे हैं। तो आप सभी अगर मेरे चैनल पर नए हो या इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो जाकर ज़रूर देखें ऐसे ट्रैप टूल से क्या-क्या हो सकता है। हेन वॉक साइकिल भी मैंने बनाई है, जो कि बहुत लोगों ने बहुत पसंद किया है, उनका भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा। तो यहाँ देखो ये शूज़ बना रहा हूँ, तो शूज़ भी मैंने पहले रफ बना लिया था, रफ के बाद में मैं इसको जो शूज़ का शेप होता है वो दे दे रहा हूँ। तो दोस्तों ये ड्राइंग की मैं प्रैक्टिस करता हूँ, इसके लिए कुछ शेप्स जो है वो मेरे माइंड में है, तो उनको मैं फिर ऐसे बना दे रहा हूँ। तो इसको हमें कलर भी करना है। तो दोस्तों आप वीडियो को बीच में ही छोड़कर मत जाना, पूरा एंड तक देखो। बहुत सिंपल कैरेक्टर है और बहुत कम समय में कैसे बने इसके लिए अगर आप देखोगे सोचोगे दोस्तों टाइम लगा के तो हार्डली दस मिनट के अंदर हमारा कैरेक्टर हो चुका है।
तो देखो 10 मिनट टाइम तो कोई ज़्यादा है नहीं, आप अगर बनाने बैठोगे तो 10 मिनट आपको तो आ, सर्चिंग को ही चले जाएंगे, लेकिन ये 10 मिनट दे के आप अपना खुद का कैरेक्टर बना लोगे, आप क्रिएटिव बन जाओगे। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखो, बहुत ही काम का वीडियो होने वाला है और बहुत ही मज़ेदार वीडियो भी ये होने वाला है, क्योंकि इसमें पूरी टेक्निक रहेगी, कलरिंग कैसे होती है, कैरेक्टर जीरो से हीरो कैसे बनता है, तो ये पूरा नॉलेज यहाँ रहेगा। और यहाँ देखो आई प्यूपिल को मैं जैसे ट्रेस करता हूँ, ट्रेस करते करते ही आई प्यूपिल को जो है मैं प्यूपिल के शेप में या प्यूपिल के कलर में कलर कर देता हूँ, क्योंकि ये वापस वापस हमें करने की ज़रूरत ना पड़े इसके लिए। तो एक के ऊपर एक अगर शेप रखना है ता चाहे तो आप ग्रुप करके रखो या ग्रुप के बजाय आप इसको अनियन ऑब्जेक्ट में भी रख सकते हो। अनियन ऑब्जेक्ट मतलब जो आ, हमारे रेक्टेंगल टूल को लेने के बाद में कलर बकेट के नीचे जो होता है वो ड्राइंग टूल होता है, तो वो इसका ही अगर हमें ऑन करना है तो अनियन टूल आपको मॉडिफाई में जाके मिल जाता है, वहाँ आप जाके चेक कर सकते हो। तो इसके नोज़ का भी शेप देखो कितना सिंपल है, और यहाँ पे बॉक्स लेकर ही मैं आईब्रोज भी बना दूंगा। तो हमेशा आपने देखा होगा जो भी मेरे पुराने व्यूवर्स हैं उनको पता है कि मैं रेक्टेंगल टूल लेकर ट्रेसिंग करता हूँ, जो कि आपको चारों साइड से लाइन मिल जाती है, उनको सिर्फ आपको कंट्रोल से प्रेस करते करते जाना है, तो आपका काफ़ी हद तक काम आसान हो जाता है। और एक ही मैंने आईब्रो बना के उसको फ्लिप हॉरिजॉन्टल कर दिया। फ्लिप हॉरिजॉन्टल के लिए शॉर्टकट क्या है, अल्ट एम टी एच। तो ये है अल्ट एम टी एच, मतलब मॉडिफाई में जाके ट्रांसफॉर्म में हॉरिजॉन्टल, वो उस सेक्शन को जाके एक्टिव करेगा तो हमारा शेप हॉरिजॉन्टली फ्लिप हो जाएगा। तो ये हमारा कैरेक्टर अभी ट्रेस हो चुका है, इसको मैंने ले लिया है बाजू में। अभी इसको हम करेंगे कलर। अभी इसके टी शर्ट में कलर करने के लिए मैं एक येलो कलर का शेड ले लूँगा, और कलरिंग भी काफ़ी सिंपल है। कलर करते वक्त आप ये देखो कि डायरेक्ट जो आपको कलर मिलते हैं स्वैशेस में वो कभी मत लेना, थोड़े से डल मतलब ग्रेइश कलर जिसमें मिला हो वो ले लेना। तो जो ब्राइट ज़्यादा कलर ले लेते हैं ना, उससे थोड़ा सा क्या होता है कि जब भी हम इसको देखेंगे तो थोड़ा सा हमें वो रूखा रूखा सा लगता है आंखों में, तो चुभन सी होती है, तो ऐसे कलर ना ले। और वैसे भी तो पूरा कलर कौन सा ले क्या ले, ये तो पूरा आपके सीन के ऊपर डिपेंड है, जो आपके सीन को सूट होगा वो कलर लेना। मैं यहाँ एक बेसिक आइडिया आपको दे रहा हूँ कैरेक्टर ज़ीरो से हीरो बनाने के लिए। मतलब कि आपके माइंड के आइडिया है, उसको कैसे कैरेक्टर के इसमें सोचा जाए, फिर कौन से शेप्स वेरिएशन होने चाहिए, फिर उसके ऊपर कैरेक्टर कैसा बनेगा, फिर बन के उसको ट्रेसिंग कैसा किया जाएगा। ट्रेसिंग होगा तो फिर वो रिग के टेक्निक में ही हमें ट्रेसिंग करना है, का वापस हमें रिगिंग करना नहीं है इसके लिए। तो अभी देखो जो हेयर है, हेयर के नीचे हेड है, हेड सेपरेट है, हेयर सेपरेट है। तो हेयर में भी मैं ब्राउनिश कलर ले लूँगा या और ये उधर का जो शेप है हेयर का वो उस समय उधर के साइड में डालने के लिए कौन सा शॉर्टकट है, वो है control down arrow. Control down arrow से क्या होता है कि हमारा जो शेप होगा वो बैकवर्ड चले जाता है। और यहाँ आप देखोगे कान के पीछे भी उसके थोड़े हेयर रहेंगे, तो यहाँ भी मैं एक शेप लेके यहाँ ऐसा हेयर का पार्ट ड्रॉ करके इसमें भी हेयर का कलर फिल कर देता हूँ। तो ये हेयर का एक फील दे देंगे कि हेयर यहाँ पर भी है। और अभी नेक देखोगे तो हेड के ऊपर आ रही है, तो हेड को क्या करना है, हमें हेड को मैं यहाँ कर देता हूँ ग्राफिक, ताकि हेड हेड के सारे ऑब्जेक्ट उसमें चले जाएँगे, लिप्स, नोज, आंखें, आईब्रोज, कान सब उसमें जाएगा। तो वो वहाँ रहेगा और अपना हमारी नेक से हमारा फेस आगे आ जाएगा। दोस्तों ये टू डी है, टू डी सरफेस पे हर चीज़ फ्लैट होती है, लेकिन आप ड्राइंग और आर्क चेंज करके उनको दिखा सकते हो, ऊपर नीचे का फील दे सकते हो। तो ये ऐसे करना होता है। अभी देखो मैं हाथों के बीच के लाइन कट कर दे रहा हूँ, तो वो तीन टुकड़े नहीं, एक ही पूरा पार्ट लग रहा है। तो ये होता है टेक्निक ट्रेसिंग और रिगिंग का। और ये हाथ को बॉडी के पीछे डालना है तो उसके लिए कौन सा शॉर्टकट हमें यूज करना पड़ेगा, जल्दी से जल्दी कमेंट करके मुझे बताइए। और देखिए हाथ बॉडी के पीछे चला गया है। अभी हम पैंट में और शूज़ में कलर करने वाले हैं, तो पैंट में मैं ले लूँगा एक ब्राउनिश ग्रे कलर, ऐसा मतलब एकदम ग्रे नहीं एकदम ब्राउन नहीं, तो एक ऐसा कलर मैं यहाँ ले लूँगा जो कि येलो के साथ सूट करे। ऐसा मैंने कलर इसके पैंट के लिए ले लिया है। और अभी शूज़ में मैं थोड़ा सा येलोइश टाइप का कलर दूंगा, येलो ही नहीं, पहले मैं ये उठा रहा हूँ लेकिन इसको मैं बाद में थोड़ा सा चेंज करने वाला हूँ। तो ये ऐसे चेंज करना है। तो दोस्तों इस ट्यूटोरियल के एंड तक बने रहो और जो भी दोस्त इसके एंड तक अभी तक बने रहे हैं उनका मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। और जो भी सीखना चाहते हैं वो इस वीडियो को पूरा देखेंगे, ताकि ये सच में बहुत सिंपल वीडियो मैंने आपके लिए बनाया है और आपको ये वीडियो देखने के बाद कैरेक्टर डिजाइनिंग आ सकती है। बेसिक डिजाइन आप जरूर कर पाओगे और अपना कैरेक्टर खुद बना के खुद एनिमेट भी कर पाओगे। तो दोस्तों ये ट्यूटोरियल आपको कैसा लगा, अच्छा लगा है जरूर कमेंट करके बताइए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जो भी बिगिनर्स है उनके साथ शेयर कीजिए, ताकि उनको एक प्रॉपर और अच्छा नॉलेज मिले और वो एक अपना खुद का प्रोडक्शन बना पाए। उनके माइंड में अगर बनाना है cartoon स्टोरीज तो cartoon स्टोरीज बनाने में सफल हो जाए, इसके लिए उन तक ये वीडियो जरूर पहुंचा दो। आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मैं हूं आपका दोस्त rahul unhone।